नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्र में मां दुर्गा के पांचवें स्वरूप मां स्कंद माता की पूजा विधि हम आपको एक दिन पहले बता रहे हैं ताकि पूजा में आपसे कोई गलती या कोई चूक ना हो। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि माँ स्कंद माता की क्या है बीज मंत्र, माँ की पूजा करके कैसे आप संतान की प्राप्ति कर सकते हैं, और इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे माँ स्कंद माता की खास महा उपाय। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि माँ स्कंद माता स्वरूप की क्या है विशेषता। देखिए, भगवान स्कंद कुमार कार्तिकेय की माता होने के कारण इन्हें स्कंद माता के नाम से भी जाना जाता है। स्कंद माता की चार भुजाएं हैं, जिनमें से दो भुजाओं में कमल के फूल हैं, तीसरी भुजा से भक्तों को आशीर्वाद देती है तथा चौथे हाथ से गोद में बैठे अपने पुत्र स्कंद को पकड़ी हुई है। स्कंद माता की सवारी शेर है तथा माँ को केले की भोग अति प्रिय है, इसीलिए स्कंद माता की पूजा में निश्चित रूप से आपको केला अर्पित करना है। अब हम जानते हैं कि माँ स्कंद माता की क्या है खास मंत्र, लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आपको संतान प्राप्ति में कोई दिक्कत आ रही है या आपका गोद सुना है तो कैसे इस दिन आप उपाय करके आप अपने गोद को भर सकते हैं, संतान की प्राप्ति कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना है कि पति पत्नी को एक साथ माँ के समक्ष पीली चुंदरी में एक नारियल रखें। पीले वस्त्र धारण करके आपको जो मैं मंत्र बता रहा हूं उस मंत्र का जाप करना है। मंत्र हम आपको बहुत धीरे से बता रहे हैं ताकि आप इसको लिख सकते हैं या आप इसका फोटो भी खींच सकते हैं। मंत्र है नंद गोप गृह जाता यशोदा गर्भ संभवा ततस्थो नासस्यामी विंध्याचल निवासिनी। इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। निश्चित रूप से आपको संतान की प्राप्ति हो जाएगी अगर आप इस दिन ये उपाय कर लिया तो। अब हम आपको बताते हैं कि माँ स्कंद माता की क्या है खास मंत्र। देखिए, माँ स्कंद माता की पूजा की शुरुआत देवी स्तुति से की जाती है। वो स्तुति है या देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। माँ का जो बीज मंत्र है ह्रीं क्लीं स्वामिन्ये नमः। इसके साथ साथ माँ का जो महामंत्र है वो है ओम ह्रीं श्रीं स्कंद माता दुर्गाय नमः। तो सबसे पहले आपको माँ की स्तुति करनी चाहिए, उसके बाद माँ का जो बीज मंत्र है इसका कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। इसके साथ साथ आपको जो माँ का महामंत्र है इसका भी कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना चाहिए, तब जाकर आपकी पूजा संपूर्ण होगी। अब हम आपको बताते हैं कि नवरात्र के इस खास अवसर पर क्या है दूसरा खास महा, महा उपाय।
अगर आपके ज़िंदगी में या आपके घर में रुपया या पैसा घर में नहीं ठहरती है तो इसके लिए क्या करें? देखिए, देवी के सामने घी का दीपक जलाएं। नवरात्र में देवी को हल्दी की दो गांठें अर्पित करें और रुद्राक्ष की माला से जो मैं मंत्र बता रहा हूं इसका कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं स्कंद माता दुर्गाय नमः। इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। इसके बाद हल्दी की गांठ जो आपने माँ दुर्गा को चढ़ाए हैं उसको अपने लॉकर में रख दें, निश्चित रूप से आपको इससे फायदा होगा। अब हम बात करते हैं कि माँ स्कंद माता की क्या है खास पूजा विधि। देखिए, सबसे पहले चौकी पर स्कंद माता की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। इसके बाद श्री गणेश, वरुण, नवग्रह, षोडश मातृका, सप्तघृत मातृका की भी स्थापना करें। सबसे पहले कलश और उसमें उपस्थित देवी देवताओं की पूजा करें। इसके बाद व्रत पूजन का संकल्प लें और वैदिक एवं सप्तशती मंत्रों द्वारा स्कंद माता सहित समस्त स्थापित देवताओं की षोडश उपचार पूजा करें। आपको जो मंत्र मैंने बताया है इस मंत्र का भी आपको जाप करना है जो मैंने आपको पहले बताया है। अगर आप इस तरह से करते हैं तो आपकी पूजा संपूर्ण होगी। इसके बाद हम चर्चा करते हैं माँ स्कंद माता को क्या खास भोग लगाना है। देखिए, भगवती को केले का भोग लगाना चाहिए और यह प्रसाद ब्राह्मण को दे देना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य की बुद्धि का विकास होता है। इसके साथ साथ पीले फूल, पीली चीज़ का भी भोग माँ को लगाना चाहिए। इससे भी आपको संपूर्ण पूजा का फल मिलेगा। अब हम चर्चा करते हैं कि देवी स्कंद माता की पूजा करने से क्या आपको लाभ मिलता है। देखिए, देवी की आराधना से साधक का अनाहत चक्र जागृत हो जाता है। इसके साथ साथ संतान से संबंधित जितनी समस्याएं आपकी ज़िंदगी में है उससे भी आपको छुटकारा मिल जाता है अगर आप स्कंद माता की पूजा करते हैं तो। संतान से संबंधित जितनी समस्याएं हैं उसमें स्कंद माता की पूजा अचूक मानी जाती है। इसके साथ साथ अगर आपको लीवर, पाचन तंत्र या कोई गंभीर बीमारियों से बचाव चाहते हैं या मोटापा से आप परेशान है तो इससे भी आपको छुटकारा मिल सकता है अगर आप माँ स्कंद माता की पूजा करते हैं तो। इसके साथ साथ अगर आप सम संख्या में केला अर्पित करने से संतान और स्वास्थ्य में भी आपको लाभ मिलता है। ज्योतिष में इसका संबंध बृहस्पति ग्रह से होता है, तो अगर आपके ज़िंदगी में जुपिटर से या बृहस्पति ग्रह से संबंधित कोई भी समस्याएं हैं तो इनका भी निदान आप पा सकते हैं इनकी पूजा करने से।
अब हम आपको बताते हैं कि महानवरात्रि के दिन, इस दिन आप कैसे अपने बृहस्पति ग्रह को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं ताकि आपको गंभीर बीमारियों से बचा हो, लीवर या पाचन तंत्र से संबंधित कोई भी समस्या हो तो आप बृहस्पति ग्रह को स्ट्रॉन्ग करके इससे आप निजात पा सकते हैं। तो करना क्या है, देवी को केला, पीले फूल, पीली चीज़ का भोग लगाएं तथा पीले वस्त्र पहन करके ओम ह्रीं नमः, ओम ह्रीं नमः इस मंत्र का कम से कम 108 बार जप करें, नहीं तो यथाशक्ति जप करें। इससे निश्चित रूप से आपका बृहस्पति स्ट्रांग होगा। आपके ज़िंदगी में जो भी समस्याएं बृहस्पति ग्रह से संबंधित है उसका भी समाधान आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी माँ स्कंद माता की पूजा करके उनके जीवन में बृहस्पति ग्रह से संबंधित अगर कोई समस्या है या संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है या उनके जीवन में अगर रुपया पैसा उनके जीवन में नहीं ठहर रही है तो इनका समाधान उनको मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।